पाली जिले के नेतरा गाँव के मनोहर राजपुरोहित के प्रकरण को लेकर राजपुरोहित समाज में भारी आक्रोश। भगवा स्वयंसेवक संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुरेश नोरवा ने प्रशासन पर निशाना साधते कहा कि चार वर्ष में मनोहर नेत्रा को ढूँढने में राजस्थान का प्रशासन असफल रहा। नोरवा ने कहा, इस मामले में सीबीआई जाँच की मांग को लेकर साठ विधायकों और बीस सांसदों ने भी मुख्यमंत्री को पत्र लिखा, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। जब ब्रह्मधाम आसोतरा के गादीपति संत श्री तुलछाराम जी महाराज ने इस संदर्भ में पत्र लिखा। नोरवा ने कहा कि अगर मनोहर नहीं मिलता तो समाज रोडों पर आकर आवाज उठाएगा।
आप सभी को सुरेश नोरवा की तरफ से सादर वंदे गोमातरम, जय श्री राम, भारत माता की जय। साथियों, मैं आपके सामने एक ऐसी बात रखने जा रहा हूँ जिनके परिवार काफी दुखी हैं, काफी चिंतित हैं कि आखिर एक 16 वर्ष का बच्चा चार वर्ष से घर क्यों नहीं पहुँचा। किन पर बहुत बड़ा सवाल बनता है। साथियों, आज से चार वर्ष पहले मनोहर राजपुरोहित नेतरा, पाली जिले के सुमेरपुर तहसील के अंदर नेतरा गाँव है, वहाँ का मनोहर राजपुरोहित हॉस्टल गया था और हॉस्टल से वापस अपने घर नहीं पहुँचा। उसके बाद जिन लोगों ने उनका अपहरण किया, उनकी व्हाट्सएप कॉल के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से 25 लाख की फिरौती तक मांगी गई और परिजन जब वहाँ पर पहुँचे तो वो व्यक्ति वहाँ पर नहीं पहुँचे और आखिर बच्चा नहीं मिला। उस समय सरकार वसुंधरा जी की थी। वसुंधरा जी ने इस विषय पर सीआईडी जाँच का आदेश दिया कि सीआईडी जाँच कराई जाए और बच्चे को ढूँढने का प्रयास किया जाए। <clears throat> लेकिन आज चार वर्ष हो चुके हैं, राजस्थान का प्रशासन एक बच्चे को ढूँढने में नाकामयाब हुआ है। आखिर मैं पूछना चाहता हूँ प्रशासन से कि कानून के हाथ इतने लंबे होते हैं कि व्यक्ति या अपराधी किसी भी जगह छुप जाए तो कानून चाहे तो आसानी से उसको हिरासत में ले सकता है। प्रशासन पर बहुत बड़ा सवाल बनता है कि आखिर वो बच्चे को ढूँढने में आप कामयाब क्यों नहीं हुए? ऐसी कौन सी वजह हो गई कि आप इस बच्चे को ढूँढने के अंदर आपने इस विषय को गंभीरता से नहीं लिया? ऐसा क्या कारण हो गया, ऐसा क्या दबाव आ गया प्रशासन पर कि चार वर्ष से एक बच्चे को ढूँढने में प्रशासन नाकामयाब साबित हुआ? यह बहुत बड़ा सवाल।
लेटेस्ट न्यूज़ देखने के लिए प्राइम ब्रेकिंग न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस।